जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, जीवन की हर समस्या से बचाएगा माँ काली का ये टोटका। एक बार करके छोड़ दो अपने घर में, फिर देखो शत्रु कैसे कदमों में गिरेगा। जी हाँ भक्तों, आज जो मैं आप लोगों को एक छोटा सा टोटका बताने जा रही हूँ वो काली माता का टोटका है। और अगर जीवन में आपके ऊपर या आपके घर वालों के ऊपर किसी के ऊपर कोई भी परेशानी आती है तो जीवन में आप तक वो परेशानी आएगी ही नहीं। आपकी हर समस्या का हल आपको माँ काली बताएगी इस टोटके को करने के बाद। तो ये वीडियो मैंने सभी भक्तों के लिए बनाई है, जितने भी मेरे काली माँ के भक्त हैं और जितने भी अनेक देवी देवताओं के भक्त हैं वो भी इस टोटके को कर सकते हैं। और ये टोटका शनिवार के दिन करना है और ये आपको कम से कम पाँच शनिवार तक करना पड़ेगा। पाँच शनिवार करके आप इसे छोड़ देना, उसके बाद आप खुद देखना जो भी आपका शत्रु है, कोई भी दुश्मन है जो आपके घर में क्रिया करता रहता है, तंत्र क्रिया या भूत प्रेत जिन्न मसानी, सब चीज़ें आपके घर में भिजवाता रहता है आपका बुरा कराने के लिए, या किसी ने आपके घर का बांध रखा है, कुछ भी हो, जीवन की हर समस्या से आपको माँ काली का टोटका बचाएगा। स्वयं आपको माँ काली ही आपकी हर समस्या से आपको बचाव करेगी और माँ काली आपको सदैव सही रास्ता दिखाएगी। बताने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा काली माँ के सभी भक्तों तक शेयर करना ताकि सभी भक्त अपनी जीवन की समस्याओं से छुटकारा पाए और जो भी दुख परेशानी में है इस समय वो ये टोटका करके अपने घर की सभी दिक्कतों को, परेशानियों को हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म कर पाए। इस टोटके में आपको क्या करना है, ये आपको कंटिन्यू पाँच शनिवार तक करना पड़ेगा। जैसे हफ्ते में एक शनिवार होता है, ठीक है, तो आपको पाँच शनिवार तक करना है, यानी कि एक महीने में चार शनिवार हो जाएंगे और डेढ़ महीने में आपके पाँच शनिवार पूरे हो जाएंगे। ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक तो आपको ग्यारह नींबू की माला लेनी है, ठीक है, और दूसरी चीज़ में माता का श्रृंगार लेना है। तीसरी चीज़ में पांच पेड़े लेने हैं सफ़ेद, और चौथी चीज़ में एक आपको नारियल लेना है और नारियल के साथ एक साबुत पान का पत्ता ले लीजिएगा, ठीक है। केवल पत्ता लेना है पान का, पूरा पान नहीं बनवाना। जैसे पान बना के भी माताओं को चढ़ाते हैं तो आपको पान को बनवाना नहीं है, केवल आपको डंडी वाला पान का पत्ता ले लेना है, ठीक है। अब ये आपको कहाँ करना है, या तो आप इस कार्य को करें, ये जो टोटका करेंगे, या तो आप इसे चौराहे पे कर लीजिए, अगर चौराहा आपके आसपास नहीं है, बहुत दूर दूर है तो आप इसे पीपल के पेड़ के पास भी कर सकते हैं। अगर पीपल का पेड़ भी नहीं है तो आप इसे किसी जंगल में जाके कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, आपको इसे करना घर से बाहर ही है। मतलब अपने घर से बाहर करके आना है और आपको इसके साथ एक चीज़ और लेके आनी पड़ेगी जिससे आपकी समस्याओं का हमेशा मतलब जो भी जीवन में आपके ऊपर समस्या आएगी मतलब जो भी कुछ आपके साथ दिक्कत परेशानी होगी, जो भी कुछ, वो सब कुछ इस टोटके से हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अब आप लोगों को क्या करना है, जब ये सारी चीज़ें आप कहीं भी कर रहे हैं, पीपल के पेड़ पे कर रहे हैं या फिर आप नदी के किनारे कहीं भी कर रहे हैं चौराहे पे तो आप वहाँ पे पहले नींबू की माला रख दीजिए। नींबू की माला जब गोल धारे की तरह आप रखेंगे तो उसके अंदर नींबू की माला के बीच में आपको माता का श्रृंगार रख देना है। जो जो चीज़ें मैंने बताई सारी चीज़ें वहाँ पर रख देनी है और माता से बोलना है हाथ जोड़ के, माता जीवन की हर समस्या का हल कर, इन समस्याओं से हमें बचा, मेरे परिवार को बचा और तेरी शक्ति को मैं सदैव मानूँगा जब तू मुझे जीवन की हर समस्या से बचा कर रखेगी। बस इतना बोल देना, माता अपने आप वचन पे आ जाएगी। और ये हर शनिवार आपको करना पड़ेगा, पाँच शनिवार तक। और साथ में आपको पाँच कमल गट्ठे ले लेने, ठीक है। कमल गट्ठे का क्या करना है, जब आप ये कार्य करने जाओगे ना तो चौराहे पे आप लोगों को कमल गट्ठे पाँचों रख देने। जब आप ये कार्य वहाँ पे करोगे चौराहे पे पीपल पे, तो कमल गट्ठे भी आपको पहले नीचे रख देने हैं और बाकी सारी चीज़ें जब आप वहाँ पे रखेंगे तो आपको क्या करना है, कमल गट्ठे अपने साथ अपने घर पे लेके आने हैं। इससे क्या होगा, जो चौराहे पे माँ भगवती की शक्तियाँ रहती है ना अनेक देवी देवताओं की, तो केवल माँ काली की शक्ति आपके साथ चलेगी और आपके घर में प्रवेश करेगी। उससे आपके जीवन में कभी भी कोई समस्या नहीं आएगी, सदैव आपका बचाव माँ काली करेगी। उसके बाद आपको जो कमल गट्ठे आपने रखे हुए हैं, ये कमल गट्ठे आपको रोज़ अपने घर के मंदिर में रखने हैं, ठीक है। चौराहे से लाके रोज़ अपने घर के मंदिर में रखने हैं। और याद रखिएगा, जब एक एक करके एक शनिवार आप अपने घर के मंदिर में रख देंगे, आपके पास बचेंगे चार कमल गट्ठे। चार कमल गट्ठे जब आप दूसरे शनिवार करने जाएंगे तो चारों को लेके जाएंगे, फिर वहाँ चौराहे की जो मट्टी होती है वहाँ पे रखेंगे। उसके बाद आप फिर चारों को उठा के एक कमल गट्ठा फिर मंदिर में रख देंगे। ऐसे करके आपको ये कार्य करना है और ये कार्य करोगे आपका शत्रु दुश्मन भी आपके कदमों में गिरेगा, जो आपका बुरा कर रहा है उसका भी बुरा हाल होता चले जाएगा आपकी आंखों के सामने। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामनाएं पूरी करे। जय माता दी।